हेलो एवरीवन, आज है 17 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं NYKAA के बारे में। देखिए, एक ऐसा स्टार्टअप जिसने लिस्टिंग के बाद बेहतरीन तेजी दिखाई, लेकिन उसके बाद क्या, उसके बाद हम सब ने देखा कि किस तरीके से यहाँ पर जो फंसे हैं लोग वो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं और काफ़ी ज़्यादा लॉस हो रहा है। इवन अगर आप देखो तो अब तक का सबसे बड़ा लो जो है वो इसने बना दिया है। वीडियो में डिस्कस करेंगे NYKAA को लेकर कि भैया चल क्या रहा है यहाँ पर, जब एक सौ तैंतीस रुपए पर आ चुका है तो क्या अट्रैक्टिव रह भी चुका है कि नहीं, क्योंकि आज तो पाँच परसेंट की गिरावट थी। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो NYKAA की अगर हम बात करें तो भाई साहब गिरावट तो है, बहुत बड़ी गिरावट है। इतना ही नहीं, अगर हम बात करें तो जब इसका आईपीओ आया था 2021 में, जब इसका आईपीओ आया था तब इसका आईपीओ प्राइस एक हज़ार एक सौ पच्चीस रुपए के आसपास का था और तब अगर हम देखें तो कितना गुना सब्सक्राइब हुआ था ये, 80 से भी ज्यादा, 81.78x सब्सक्राइब हुआ था ये। और ऐसी तेजी बनी थी, ऐसी तेजी बनी थी लिस्टिंग के बाद कि ये 2000 तक चला गया था, इतनी बड़ी रफ्तार थी। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद लगातार टूटा है। अगर पिछले एक महीने में अगर आप देखो तो NYKAA का जो शेयर है पिछले एक महीने में यहाँ पर 20% की गिरावट है। एक साल की अगर हम बात करें तो पिछले एक साल में NYKAA का जो शेयर है उसमें गिरावट जो है वो 60% से भी ज़्यादा की है, तीन सौ पैंतालीस रुपए। एक्चुअली में 345 नहीं था ये, बाद में हमने देखा कि किस तरीके से यहाँ पर बोनस शेयर अनाउंस कर दिए गए और एक के बदले 5 शेयर मिले, जिसकी वजह से प्राइस एडजस्ट होता हुआ हमें नजर आया और एक एक्स्ट्रा 6 शेयर मान के चलो तो वो यहाँ पर हुआ। और यही वजह है कि अभी आपको 345 दिख रहा है। लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे तो गिरावट तो काफ़ी ज़्यादा है। इवन अगर आप 3 साल की बात करो तो एक वक्त ऐसा भी था जब NYKAA का जो शेयर था ये तकरीबन 415 रुपए तक चला गया था, मतलब काफ़ी बड़ी रफ्तार थी, 2000 कह लो आप यहाँ पर, मतलब इतनी बड़ी रफ्तार थी। उसके बाद जो गिरा था, ठीक है, बीच में गिरा भी था, वापस बाउंस बैक कर गया वापस। उसके बाद लगातार जो गिरावट हमें देखने को मिली है वो अप्रैल 2022 के बाद की आई है। और खास करके बड़ी गिरावट हमें तब देखने को मिली जब लॉकिंग पीरियड खत्म होता नजर आया। लॉकिंग पीरियड जब ख-, यहाँ पर खत्म हुआ तब और ज़्यादा गिरावट आई। NYKAA को लेकर अगर हम देखेंगे तो NYKAA में लार्ज कैप कंपनी है, 38,000 करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स देखा जाए तो 2.5 करोड़ के आसपास का है, बहुत बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं और कंपनी प्रॉफिट में है, ठीक है। कई सारे स्टार्टअप्स ऐसे हैं जो ये प्रॉफिट में नहीं है, लॉस ही दिखा रहे हैं, लेकिन NYKAA प्रॉफिट में है। हालांकि रेवेन्यू में तेजी है, 880 करोड़ का जो इनका रेवेन्यू था सितंबर 2021 क्वार्टर में वो बढ़ के 1230 करोड़ का हो गया, लेकिन प्रॉफिट 4 करोड़ के आसपास का, जो पहले 1 करोड़ के आसपास आता, मतलब प्रॉफिट उतना बड़ा नहीं है, कम प्रॉफिट है। और रेवेन्यू भी देखा जाए तो उतना बड़ा रेवेन्यू नहीं है कि इसके लिस्टिंग प्राइस को हम जस्टिफाई कर पाए। इवन जब शेयर प्राइस, जब इसका लिस्टिंग हुआ भी था ना, तब भैया तभी ये तकरीबन 900 एक्स वैल्यूएशन के ऊपर ट्रेड कर रहा था ये।
नौ सौ एक्स वैल्यूएशन। और मामा अर्थ ने तो भैया एक हज़ार चार सौ एक्स से भी ज़्यादा का वैल्यूएशन मांगा हुआ है, वो तो पूरी अलग ही कहानी है। लेकिन हाँ, NYKAA में कई सारे हमें इस तरीके की चीज़ें देखने को मिली ज़रूर। इतना ही नहीं, कंपनी को लेकर अगर हम बात करें NYKAA में तो वॉल्यूम काफ़ी बड़ी क्वांटिटी में देखने को मिले, मतलब शेयर में काफ़ी ज़्यादा ट्रेडिंग अभी देखने को मिल रही है। और जो एनालिस्ट है उनकी भी अलग अलग राय है NYKAA को लेकर, वो भी हम बातचीत करेंगे। According to Money Control user thirty seven percent लोग कह रहे हैं कि बेच दो और निकल जाओ यहाँ से, 58% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, 5% लोग कह रहे हैं होल्ड करो। देखो NYKAA के ऊपर मैं मेरा ये पहला वीडियो है, आज से पहले मैंने एक भी वीडियो NYKAA के ऊपर बनाया नहीं है और यहाँ पर हम बातचीत भी करेंगे पूरी। लेकिन अगर यहाँ पर अगर आप देखो इनसाइडर ट्रांजेक्शन समरी अगर आप देखोगे तो भाई साहब इस महीने की शुरुआत में ही बिकवालियाँ हुई है कंपनी से जुड़े हुए लोगों की तरफ से। एक सौ पचास रुपए का शेयर था, आप देखो यहाँ पर पचास हजार शेयर बेचे गए अलका व्यास की तरफ से। विकास सिंह दस दस हजार शेयर बेच दिए, चाणक्य शर्मा अठारह हजार शेयर बेच दिए, अंकित अग्रवाल सात सौ शेयर बेच के निकल लिए, अमर सिंह हजार शेयर बेच के निकल लिए। वो भी मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ इसी साल की, इसी महीने की बात कर रहा हूँ, ज़्यादा दूर की बात नहीं है, दो हज़ार तेईस की बात है, ये सेकंड जनवरी की ही बात है, सेकंड और थर्ड जनवरी। गुरलिन मित्री अठारह हजार शेयर बेच के निकल लिए। तो भैया डिस्पोजल बहुत ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिल रहा है और ये भी कहीं ना कहीं रीजंस भी है। यहाँ पर बात करें इनके डिविडेंड की तो डिविडेंड अभी तक पे नहीं किया है। अगर कंपनी के रिजल्ट्स कब आएंगे तो अगले रिजल्ट्स दिसंबर को कब आएंगे उसके उसके अभी तक कोई डेट सामने नहीं आई है कि दिसंबर क्वार्टर के कब आएंगे रिजल्ट। जैसे आएंगे डेफिनेटली हम उसके बारे में भी बात करेंगे। इतना ही नहीं, NYKAA का रेवेन्यू अगर आप देखोगे ना तो 2020, 21 और 22 में कोई बहुत बड़ा चेंजेस नहीं हुआ है, ठीक है। इनके रेवेन्यू हालांकि थोड़े से डेटा गलत है, 187 करोड़ का रेवेन्यू नहीं, उससे, उससे, उससे ज़्यादा का ही रेवेन्यू है। जहां तक प्रॉफिट की भी बात करें तो प्रॉफिट में बढ़ोतरी अभी अगर हम देखें तो 2022 में देखने को मिली और तब इन्होंने कह सकते हैं कि लिस्टिंग भी करवाई और लोगों लगा कि यार अब यहाँ से अच्छी चीज़ें दिखाएगा, लेकिन अभी ऐसा हो नहीं रहा है। मुश्किल से कंपनी क्वार्टरली चार साढ़े चार करोड़ का मुनाफा कर पा रही है। अब NYKAA की अगर हम बात करें तो एचएसबीसी को लगता है कि जिस प्राइस पे ट्रेड कर रहा है वो प्राइस अट्रैक्टिव है। एचएसबीसी काफी बड़ा, काफी बड़ा हाउसेस है। आप देखिए कि HSBC in its latest India equity strategy note said कि NYKAA stock has recently corrected partly due to the global tech sell off on rising yield and more recently due to the recent lock in expiry. देखो 10 नवंबर को लॉकिंग एक्सपायरी थी और देखो ये हर बार होता है, कोई भी कंपनी जब लिस्टेड होती है लॉकिंग एक्सपायरी जैसे खत्म होती है हमें कहीं ना कहीं गिरावट देखने को मिलती है। और ये हमने जोमैटो के केस में देखा, पेटीएम के केस में देखा और NYKAA के केस में भी हमने देखा। उनका ये कहना है कि it believes the valuation are now even more appealing and under appreciated the struggle sorry structure growth opportunity in beauty and personal care. उनको अभी इस वैल्यूएशन पे पोटेंशियल दिख रहा है। अगेन ये मैं मेरी रिकमेंडेशन नहीं है, ये एचएसबीसी की है। मेरी क्या रिकमेंडेशन है वो भी मैं आपको वीडियो में आगे चल के जरूर बताऊंगा।
यहाँ पर देखिए तो NYKAA with its leading scale, reach and broad product range is a rare combination of profitability and sustainable exponential growth in our view. ये इनका कहना है। इतना ही नहीं, couple of brokerage houses recently came in their quarterly estimate for NYKAA. Kotak institution की अगर हम बात करें तो उनका ये कहना है कि NYKAA to expect growth revenue 39% तक का ईयर ऑन ईयर बेस पे इनका ग्रोथ रेवेन्यू रह सकता है। और इवन फेस्टिवल सीजन, और अगर आप दिसंबर की बात करें, दिसंबर क्वार्टर की बात करें तो फेस्टिवल सीजन था, तो जाहिर सी बात है इनके रेवेन्यू में आपको एक तेजी देखने को मिल सकती है। तो जो रिजल्ट्स हम एक्सपेक्ट करेंगे इस दिसंबर में तो वो अच्छे रिजल्ट्स होंगे। और जेएम फाइनेंशियल ने कहा है कि December quarter growth for NYKAA will be led by the festival demand during the holiday season, जैसे इनका भी यही कहना है। And penetrate in new channel and never and newer initiative. While there has been a tougher micro environment, it expect NYKAA BPC to still do well due to relatively, अगर आप बात करें तो जो शॉपर्स हैं उसकी, उसकी वजह से, लेकिन आने वाले दौर का जो रोड होगा वो उतना अच्छा नहीं हो सकता इनके लिए, मुश्किलें रहेगी। दिसंबर के क्वार्टर में शायद हो सकता है कि अच्छे रिजल्ट्स आ जाए, शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत मूव दिखा दे, लेकिन लॉन्ग टर्म का जो रोड है वो अभी भी थोड़ा सा मुश्किल है NYKAA के लिए। NYKAA की अगर हम बात करने जाए तो परफॉर्मेंस बहुत ही खराब रहे हैं और ये हमने देखा है कि भैया परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है। वैल्यूएशन के बाद तो अभी भी महँगा है ये, इसका पी रेशियो देखेंगे आप 1000 का है, तो अभी भी महँगा है ये, अभी भी महँगा है ये। सेक्टर पी 138 का है और 75% एनालिस्ट कह रहे हैं खरीदारी करो। देखो NYKAA मेरे हिसाब से अभी और फर्दर करेक्शन हो सकते हैं NYKAA में, ठीक है, ऐसा नहीं कि नहीं हो सकते, लेकिन हाँ खरीदारी के मौके भी तब बनेंगे, अभी नहीं बनेंगे, लेकिन और फर्दर डेंट लगने के बाद बनेंगे। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो नवंबर में 52.36% की होल्डिंग है प्रमोटर के पास, 2.16% है म्यूचुअल फंड्स के पास, 0.77 डोमेस्टिक के पास है, 6.16 एफ आई के पास है, 38.55 रिटेल और अदर्स के पास देखने को मिल रहे हैं। ओवरऑल NYKAA में जो पूरा खेल चल रहा है वो सिंपल है यहाँ पर कि भाई साहब कंपनी प्रॉफिट में नहीं है और जिस तरीके की स्टार्टअप्स के हालात बने हुए हैं कहीं ना कहीं लोग अब डरते हैं ऐसे में पैसा डालने के लिए। लेकिन मैं मानता हूं कि डेफिनेटली मौका मिलेगा, लेकिन अभी नहीं मिलेगा, बाद में मिलेगा, लेट मिलेगा। और मेरे हिसाब से जो खरीदारी के मौके वो अभी नहीं है। दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट्स कब आएंगे कोई डेट सामने नहीं आई, लेकिन रिजल्ट अच्छे एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं क्योंकि फेस्टिवल सीजन था, तो जाहिर सी बात है दिसंबर के अच्छे होंगे, लेकिन उसके बाद के क्वार्टर से कैसे होंगे वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा। अभी के लिए NYKAA में खरीदारी करना है तो भैया थोड़ा सा इंतजार करिए, जल्दबाजी मत करिए, और जैसे ही कोई अच्छा मूव बनेगा डेफिनेटली मैं आपको वीडियो बनाकर बता दूंगा। लेकिन अभी का जो मूव मुझे नजर आ रहा है वो लगातार डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी वाला मूव है, तो यही वजह है कि अभी मैं खरीदारी करने की रिकमेंडेशन कतई नहीं करूंगा। मुझे लगता है कि अभी शायद जो गिरावट है वो थोड़ी सी और देखने को मिल सकती है, क्योंकि मार्केट अभी भी उतना सेंटिमेंट उतना अच्छा नहीं हुआ है, खास करके स्टार्टअप्स को लेकर। लेकिन स्टार्टअप्स बुरे नहीं है, देखो स्टार्टिंग में होता है पैसा बंद होता है इनका, लेकिन धीरे धीरे रिकवरी लौटती है। NYKAA को लेकर के केस में मैं इतना ही कहूँगा कि इनका जो वैल्यूएशन था वो भैया किसी तरीके से जस्टिफाई नहीं कर रहा था, ठीक है।
और बाद में जो बज़ था जिसकी वजह से इनका जो सब्सक्राइब भी हो गया, ठीक है, अच्छा रहा उनके लिए, लेकिन बाद में जब सब कुछ सामने आया तो कहीं ना कहीं लोग डरते ज़रूर है। और ये चीज़ याद रखिए कि जो शार्प डिक्लाइन यहाँ पर देखने को मिला है वो अभी भी ख़त्म नहीं हुआ है। रिजल्ट्स कुछ हद तक इफेक्ट डाल सकते हैं, लेकिन कब आएंगे वो अभी तक पता नहीं है, तो अभी के लिए थोड़ा सा वेट करेंगे तो फायदे में रहेंगे। बाकी मर्जी आपके भैया, वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और NYKAA के बारे में और जिस तरीके की गिरावट देखने को मिली है और जिस तरीके का हाल स्टार्टअप्स का है उसके बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.